हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम दाल मखनी बनाएँगे। तो उसके लिए हमने राजमा, साबुत उड़द चने, उड़द की दाल मैंने भिगा दी है। अब इसको हम कुकर में डाल देंगे। अब इसमें हम दो गिलास पानी डालेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे। इसको हम गैस पे रख के बंद कर देंगे। इसमें छः सात सीटी आ जानी चाहिए। ये देखिए, ये पक गया है। ये देखिए, अच्छे से पक गया है। इधर हम तेल रेडी करने के लिए रख दिया था। अब इसमें हम डालेंगे जीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी, एक काली इलायची, लाल मिर्ची। इसमें अब डालेंगे हम प्याज। इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट है। अब इसको भी हम अच्छे से मिला के भूनेंगे। इधर हम हरी मिर्ची डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से भूनेंगे। अब ये भुन गया है। अब इसमें हम टमाटर प्यूरी डालेंगे। मिक्सी में पीस लिया था। ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर। अब इसको अच्छे से हम मिलाएँगे। अभी मिल चुका है, तेल आ गया है ऊपर। अब इसमें हम एक चम्मच नमक और डालेंगे। ध्यान रखना, पहले भी डाल रखा है मैंने। ये देखिए, मेरा मसाला तैयार हो गया है। अब इसमें हम उबला हुआ राजमा डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से मिलाएँगे। ये देखो, हमने मिला दिया है। अब इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डालें। अब इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे। अब अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें हम घर की मलाई है ताज़ी तो इसको भी हम डाल देंगे। इसमें हम थोड़ा बटर डालेंगे। इसको भी अच्छे से हम मिला देंगे। थोड़ी कसूरी मेथी डालेंगे, इससे स्वाद और अच्छा आ जाएगा। इसमें हरी धनिया से हम गार्निश कर देंगे।
इसमें थोड़ी मलाई से हम गार्निश कर देंगे। कैसी लगी मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना और अपने घर में ज़रूर बनाना। Thank you.